अरे अरे भाई अरे भाई, ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया? और ये कौन सी चुंबक से चिपकी हुई है कि जो ऐसे ही हैं, गिरी नीचे? तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल है तुम्हारे? और आज काफ़ी दिन बाद मिल रहे हैं और सारे इधर आओ, पहले तुम्हें एक न्यूज़ देनी है कि आज मैं यहाँ पे आज तुम्हारे बारह दोस्त और परचेस करके लेके आने वाला हूँ। तो आज तुम्हारी बारह सहेलियाँ यहाँ पे और आने वाली हैं और अभी तुम हो आठ, तो यहाँ पे तुम बीस होने वाली हो पूरी आज। जैसा कि लास्ट वीडियो में याद होगा, मैंने कहा था कि मैं ये वाला बाँध जो है खाली है और इसको मैंने सही किया था यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे दस cows और परचेस करके लेके आने वाला हूँ और यहाँ पे मुझे दस करनी है और फिलहाल आठ है, तो दो cows यहाँ के लिए आने वाली हैं। उससे पहले क्या है, उससे पहले कुछ pigs को सेल करना है क्योंकि यहाँ पे pigs हो गए हैं काफ़ी सारे और pigs के पास आते ही यहाँ पे देखो गेम कैसे लैग कर रहा है यहाँ पे। और इधर भी काफ़ी सारे पिग हैं, ये थे तो सही यहाँ पे, यहाँ पे कहाँ गए? अच्छा ये सारे बड़े बड़े वाले इधर चले गए क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने देखे थे तो यहाँ पे थे, ये यहाँ पे इकट्ठे हो रहे हैं सारे के सारे। तो अभी मेरे पास है बैलेंस आठ हज़ार आठ सौ डॉलर और अभी मुझे बारह नई cows परचेज करनी है, मतलब गाय परचेज करनी है। तो इसीलिए मैंने आज हेलो गाय बोला था कि मुझे काउ परचेज करनी है आज बारह। तो अभी अब क्या करता हूँ, पहले मैं ना ये वाले ट्रक में चार pigs को भर लेता हूँ, तो चार pigs भी मैं सेल करूँगा और उसके साथ फिर वहाँ से cows परचेज करूँगा, तो चार चार करके मुझे यहाँ लानी पड़ेंगी। तो अभी मैं यहाँ पे चार पिग नहीं लोड करने वाला, आठ पिग लोड करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे वैसे ट्रक में चार पिग आते हैं बट मैं यहाँ पे आठ पिग लोड कर सकता हूँ। तो वो मैं दिखाता हूँ कैसे। पहले मैं बड़ा बड़ा वाले जो पिग हैं उनको चूज़ कर लूँ। तो ये वाला बड़ा है, इसको ले लेते हैं। तो ये बड़े वाले पिग, ये के वाला, तो ये चार पिग मैंने लोड कर लिए हैं। और अब करना क्या है, अब गन को करना है रीलोड और इनको मैं यहीं पे स्किन कर लूँगा तो मैं चार pigs और यहाँ पे लोड कर पाऊँगा इसके अंदर। और ये चारों पिग मैंने यहाँ पे स्किन कर दिए, तो अब यहाँ पे चार पिग और आ पाएंगे। तो एक तो इसको ही ले लेते हैं। तो चार पिग पहले मैंने लोड करके स्किन कर दिए थे और चार ये वाले और आ गए। और अभी पहले मैं एक बार ये वाला पीछे का गेट लगा दूं। और वैसे तो मैं यहाँ पे इन चार को भी स्किन करके चार और ले आ सकता था, बट इशू ये होता है कि जब ज़्यादा पिग को यहाँ स्किन कर लो पहले से तो ट्रक चलता है तो यहाँ पे बाहर पॉक गिरता है। तो अभी इतने में तो पॉक नहीं गिरेगा, बट अगर इससे ज़्यादा मैं पिग को यहाँ पे लोड कर लूँ तो फिर पॉक यहाँ से बाहर निकल के गिरने लगता है। तो अभी मैं पहले एक बार रेस्टोरेंट पे चलता हूँ, रेस्टोरेंट पे देखते हैं क्या था कोई मल्टीप्लाई मिल रहा हो पॉक पे, और नहीं भी मिल रहा होगा तो भी रेस्टोरेंट पे सेल कर दूंगा। और फिर उसके बाद जनरल स्टोर पे चल के एक बार वहाँ से अभी चार cows परचेज करके लेके आनी पड़ेंगी और चार चार करके मुझे तीन बार जाना पड़ेगा।
और अभी भी एक दो पीस जो है गिर ही गए ये पोक के ना बाहर यहाँ पे पीछे, ये गिर गए। तो इससे जो है कुछ पीस गिर ही जाते हैं। बट ये है कि कुछ ही गिरते हैं तो एटलीस्ट आठ पिक तो मैं एक बार में सेल कर ही आता हूँ। तो ट्रक को मैं एक बार यहाँ पे करके अंदर ऐसे खड़ा कर लूँ, उसके बाद मुझे जो बाकी चार पिक हैं उनको भी स्किन करना है। और उनको स्किन मैं यहाँ पे ला के इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उनको भी अगर मैं वहीं पे स्किन कर देता तो उनका भी जो है वहाँ पे पोक जो है ज़्यादा हो जाता ट्रक के अंदर और फिर वो जो है रास्ते में गिरता वहाँ पे। तो अभी पोक पे तो वैसे कोई मल्टीप्लायर चल नहीं रहा है बट फिर भी सेल कर ही देता हूँ यहीं पे। तो क्योंकि अगर कोई मल्टीप्लायर नहीं भी हुआ तो रेट तो सेम ही मिलना है। तो उसके मुझे छः हज़ार डॉलर मिल रहे हैं। तो ये सेल कर दिया और बाकी देख लेता हूँ कहीं ट्रक में कोई और पीस ना रह गया हो। नई ट्रक पूरा खाली है। अब यहाँ से जनरल स्टोर चल के चार cows मैं परचेज कर लेता हूँ और अभी वैसे कुछ पीस रास्ते में गिर गए हैं पोक के, उन्हें मैं बाद में उठा लूँगा। तो जनरल स्टोर पे तो पहुँच गया हूँ, अब यहाँ से चार cows परचेज करने वाला हूँ और चारों cows मैं सोच रहा हूँ अभी डिफरेंट डिफरेंट कलर में करते हैं। एक इस कलर में, एक इस कलर में और एक इसमें, मतलब दो हो जाएंगी इस वाले कलर में। तो ये हो गई ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड डॉलर की। तो पूरी मिला के मैं आज बारह cows मुझे परचेज़ करनी है तो चार ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड डॉलर की हुई हैं तो ये हो जाएंगी सेवेंटी एट हंड्रेड डॉलर की। तो अभी इन चारों को तो लोड करके मैं ले चलूँ पहले रेंच पे। और अभी जितनी cows हैं उतनी मुझे बाल्टियाँ भी चाहिए होंगी, तो बीस cows हैं तो मैं बीस ही बाल्टी रखने वाला हूँ। जैसा कि मैं लास्ट वीडियो में दिखाया भी था कि जित काउ के नीचे बाल्टी लगाओ तो काउ फिक्स हो जाती है एक जगह पे, फिर वहाँ से मूव नहीं करती, तो फिर ईजी रहता है उनका मिल्क निकालना और पता करना कि किसका मिल्क निकाल लिया और किसका नहीं निकाला है। तो हो गई अपनी चारों cows लोड। तो अभी मैं पहुंच गया हूँ रेंच पे और इन चार cows में से पहले मैं दो तो यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देता हूँ क्योंकि मेरे को दस करनी है, आठ है वहाँ पे। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, भागने का नहीं, भागने का नहीं, भागने का नहीं। तो सही है, अभी कोई काउ बाहर घूम भी नहीं रही है। और अभी मैं इसको यहाँ पे लाके ना बकेट लगा के फिक्स कर देता हूँ, तो ये बाहर भागने की कोशिश भी नहीं करेगी। और ये एक यहाँ पे कहाँ जा रही है, इसको भी लगाता हूँ क्योंकि मुझे अभी एक काउ और उतारनी है यहाँ पे ना। तो ये रही, ये वाली उतार देते हैं। और बाकी cows रेडी हुई खड़ी हैं कि जैसे ही गेट खुले भागने के लिए तैयार, बट मेरे पास भी समाधान है भागने नहीं देने का। चलो अब तुम फ्रीली घूमो, अब मैं बकेट हटा देता हूँ। एक सेकंड इसका बिठा देता हूँ। तो इस वाले में तो हो गई दस cows. तो अभी चलते हैं बाहर और इसने पूरी भागने की तैयारी करी बट नहीं भाग पाई। और जो बाकी दो हैं इनको यहाँ करते हैं और अभी इनके आठ दोस्त और आने वाले हैं परचेस होके। तो आओ जल्दी यहाँ पे और यहाँ पे खड़े हो जाओ। अब मैं गेट भी खोल सकता हूँ।
चलो इसकी भी बकेट हटा देता हूँ अब। और अभी एक बार चल के ना पहले घोड़ों को देख लेता हूँ, क्योंकि पिछली बार दो घोड़े तो मैंने मरवा दिए थे फालतू में। वो ओ पिग यहाँ कैसे आया? ये यहाँ कैसे आया? भाई क्या खुली मौज चल रही है तुम्हारी यहाँ पे? कोई मतलब कोई कह नहीं रहा कुछ भी, तो खुली मौज है। चल अंदर, मतलब खुले में घूम रहा है। भाई दो तीन दिन क्या ध्यान नहीं दिया, मतलब यहाँ पे तुम कहीं भी घूमोगे क्या? आज अंदर फटाफट चल, अब यहीं पे रह अंदर। और अभी कोई बड़े वाला पिग तो यहाँ पे दिख रहे हैं, एक बार मैं खाना भी देख ही लूँ वैसे मैं, क्योंकि जो छोटे वाले हैं वो भी थोड़े बड़े होंगे तो तभी उनको सेल कर पाएंगे, और बड़े करने के लिए मुझे इन्हें खाना खिलाना पड़ेगा। और वैसे अभी एक इशू है कि यहाँ पे मुर्गियाँ काफ़ी सारी हो गई हैं, और यहाँ तो मुर्गियों ने, यहाँ तो कुछ ज़्यादा ही मुर्गियाँ हो गई हैं। अभी इन मुर्गियों को मेरे को और ज़्यादा नहीं करना, तो ये क्योंकि इनकी वजह से गेम लैग करेगा काफ़ी ज़्यादा ना। तो एक तो मैं पहले ये अंडे भी सेल करके आऊँ अब की बार, और इसमें फिर से चूज़े निकल आए हैं। एक मिनट अंदर चल के देख लेता हूँ। तो अभी एक बार इस वाले, इसमें तो काफ़ी सारे चूज़े हैं। एक मिनट, ये निकलेंगे अभी यहाँ से। कितने सारे निकले हैं ये, कितने हैं ये? पाँच, पाँच, दस, ग्यारह। ओके, तो काफ़ी सारे चूज़े हैं यहाँ पे तो। और ये बेचारे भूखे और प्यासे थे, जाओ जाके खा लो अंदर, यहाँ पे खाना भी और पानी भी है। और ये गंद क्या मचाई है तुमने यहाँ पे इतनी बुरी तरीके से। तो अभी इस वाले का तो साफ़ कर दिया अंदर से, और इसको भी थोड़ा साफ़ कर दूँ। यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा गंदगी मचा रखी इन्होंने, और सारा इन्होंने यहाँ पे गंद मचा दिया है। चलो अभी काफ़ी हद तक मैंने साफ़ कर दिया है इसको, और अभी काफ़ी सारे हो गए हैं, तो इनका भी कुछ देखना पड़ेगा, क्योंकि इनके एग वैसे मैं करता हूँ कि इनके एग मैं सेल कराता हूँ कुछ ना, जो इस बास्केट में रखे हैं उनको तो सेल कर ही देता हूँ। और ये अब काव कहाँ से बाहर निकल गई? कौन सी इन्होंने सुरंग खोद रखी है यहाँ से, कहाँ से निकल रहे हो यार तुम बाउंड्री से बाहर? ये कौन से वाले से बाहर निकली है? मैंने गेट खुला छोड़ा था क्या? तो ये यहाँ तो दो cows थी और दूसरी कहाँ पे? अरे ये वाला गेट कैसे खुला हुआ है यहाँ का? ये गेट मैंने खुला छोड़ दिया था तो ये दोनों बाहर भाग गई, और एक तो मिल गई, एक और कहाँ पे है? अरे एक काउ कहाँ पे गई यार? मैंने दो cows अनलोड की थी यहाँ पे, और एक अभी एक ही दिख रही है। नहीं यहाँ तो नहीं है, और यहाँ पे भी नहीं है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, किधर गई है अब ढूंढना पड़ेगा। इधर तो कहीं नहीं दिख रही मेरे को, और यहाँ पे ऊपर कहीं।
इधर भी नहीं है तो किधर भाग गई? वो रही, वो घूम रही सामने वहाँ पे। ये घूमते घूमते पीछे ले वाले गेट से निकल के यहाँ तक आ गई है। वो पिछले गेट का मेरे को ध्यान रहा ही नहीं। जब मैंने पिछले बार शायद वहाँ पे गेट लगाया था तब मेरे को उसको बंद करना ध्यान शायद नहीं रहा था। तो भी पहले तो इसके नीचे नीचे बकेट बकेट लगानी है फटाफट से। एक मिनट पहले अंदर आ, इसके लगाया। अब इधर कहाँ जा रही है? जल्दी आ वापस। गेट बंद गेट बंद गेट बंद। और इनको ना मैं अभी बकेट से ही रोक के रखता हूँ लगा के ना, क्योंकि मुझे और cows भी लेके आनी है तो इनको फिर बकेट से रोकना पड़ेगा। तो पहले ही मैं बकेट से इनको रोक देता हूँ यहाँ पे। और अभी इसकी बकेट हटा के हटा के थोड़ा सा गेट के साइड कर देता हूँ। चलो इसको यहाँ रोक देता हूँ बकेट से। और अब चल के ना और cows परचेज करके लेके आता हूँ। अभी पहले मैं यहाँ से एग रख लूँ, मेरे को एग सेल करके आने ये वाले ना। तो एग को मैं रख लेता हूँ यहाँ पे साथ में। और अभी मुझे फिर से ट्रक ही लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि ट्रक में ही चार cows आ सकती हैं एक बार में ना। और अभी है थोड़ा सा फ्यूल कम, पहले फ्यूल भी मैं फिल कर लूँ ट्रक के अंदर। तो ये वाला जो जेरी कैन है चालीस लीटर की है, तो पूरी की पूरी इसमें ट्रक में आ जाएगी आराम से। तो पूरी की पूरी जेरी कैन आ गई है ट्रक के अंदर। और इसको तो रख दो अब यहाँ पे। और अब जल्दी से चल के मैं चार cows लेके आ जाता हूँ। और अभी जो पोक पिछली बार रास्ते में गिरा था ना, वो ये पड़ा यहाँ पे। ये पोक पिगलेट कब से बन गए? ये पोक था, मेरे को पता है ये पोक था, ये पिगलेट कैसे हो गया? यहाँ पोक गिरा था, यहाँ पे चार पिगलेट्स का आने का मतलब ही क्या है? एक मिनट, अब ये पिगलेट्स मतलब इस ट्रक के अंदर आ नहीं सकते। और ये पिगलेट्स यहाँ पे चार कैसे बन गए? पिछली बार पोक के पीस गिरे थे यहाँ से। अभी इनको थोड़ी देर यहाँ घूमने दो, मैं इनको भी आके देखता हूँ फिर से ना। पहले मैं cows परचेज करके ले आऊँ। ये पड़े ऐसे यहाँ पे कुछ पोक के पीस। अब जो पोक के पीस है उनको तो उठा ही लेता हूँ। और अभी एक बार सामने देख भी लूँ, क्या पता शोरूम पे कोई नई गाड़ी भी आई हो। वह तो सारी गाड़ी अपने पास है, बट हो सकता है कोई नई गाड़ी लॉन्च हुई हो, क्योंकि बाहर तो इतनी लॉन्च हो रही है। नहीं, यहाँ तो कोई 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 नहीं है। सारी गाड़ियाँ वही पुरानी है, पता नहीं ये शोरूम वाले नई गाड़ी लॉन्च क्यों नहीं करते। कोई नई गाड़ी लॉन्च करे तो मैं लूँ, क्योंकि सारी गाड़ियाँ जितनी भी हैं वो तो सब मैंने ले रखी हैं। अभी जो है इन्हीं जो जितनी भी गाड़ियाँ ट्रक वगैरह हैं, इन्हीं का कलर चेंज करके मेरे को अपने आप को तसल्ली देनी पड़ती है कि गाड़ी का थोड़ा नई वाली फीलिंग आ जाती है। बट कोई नई गाड़ी अब आनी चाहिए इस गेम के अंदर, कोई एसयूवी आ जाए बढ़िया सी एकदम, पर जैसे ही आएगी वैसे ही मैं परचेज़ कर लूँगा। और अभी तो जनरल स्टोर पे पहुँच, एक तो इस ट्रक की हैंडलिंग यार इतनी बेकार है, इसको हल्का सा भी तेज चलाते ही ये अपने आप इधर उधर भागना शुरू कर देता है। और वैसे तो मैं इसको ये यहाँ पे मुड़ता भी ये काफ़ी देर में है।
थोड़ा ट्रक को पीछे खड़ा करता हूँ क्योंकि मुझे इसमें एग्स हैं वो सेल करने हैं। तो एक मिनट अभी पहले एग्स सेल करते हैं और दो पॉक के पीस हैं। तो एग का काफ़ी सही मिल गया मेरे को, six hundred seventy two dollars egg के मिल गए मेरे को, एक सौ बारह एग हैं पूरे मिला के। तो अब करते हैं चार cows परचेज, और पिछली बार इस कलर की दो थी, अब की बार इस कलर की एक, इस कलर की दो और इस कलर की एक, तो हो गई चार। तो इसको उतारना पड़ेगा पहले, तभी cows लोड हो पाती हैं यहाँ पे। चलो लोड जल्दी से, इधर उधर भागने का नहीं, जल्दी से लोड। इधर जाके क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा इधर जाके, फटाफट ट्रक के अंदर। और वैसे पता है ये वाला लीवर किस लिए होता है ट्रक के अंदर? इस लीवर को अगर दबा दो ना तो ऐसे जो ट्रक होते हैं ना उनकी एक केबिन पूरा आगे को झुक जाता है। मतलब जितना ये केबिन वाला ये है, अगर इस लीवर को मैं खींच दूँ तो यहाँ से पूरा ये आगे झुक जाएगा। मतलब इस गेम में नहीं होता है, वैसे नॉर्मली होता है और उसके नीचे इंजन होता है, सारा इंजन बे को एक्सेस करने के लिए ये लीवर होता है। तो इसमें तो ये काम नहीं कर रहा, बट वैसे ये इसीलिए होता है। अब मैं इन्हें यहाँ से लेके चलता हूँ इस बार शॉर्टकट से ना, इस वाले शॉर्टकट से पहाड़ी के ऊपर, और पहाड़ी के पार है अपना रेंच। अरे अरे भाई, अरे भाई, ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया। और ये कौन सी चुंबक से चिपकी हुई है कि जो ऐसे ही हैं गिरी नीचे? मतलब इस गेम में फिजिक्स के रूल तो कोई फॉलो होते नहीं है वैसे। मतलब ऐसे कैसे काऊ यहाँ पे रह सकती है? इनके पैरों में मैग्नेट लगी है जो चिपक गई यहाँ पे। ट्रक पलट गया बट ये अपनी पोजीशन पे ऐसे के ऐसे ही है। रुक जाओ, पहले मैं इसको ऐसे सीधा करके देखता हूँ एक बार। ऐसे ऐसे हो जाएगा, वाह, हो गया सीधा ट्रक ऐसी। तो रुको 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 एक मिनट, मैं पहले ये टोकरी अंडे वाली यहीं पे रख दूँ क्योंकि मुझे अभी अंडे भी जो है कलेक्ट करने हैं। और अंडे कलेक्ट करके क्या बनाना है? अंडे वाला बर्गर। नहीं, अंडे वाला बर्गर की इसमें ऑप्शन है नहीं, नहीं तो हम अंडे वाला बर्गर बनाते। तो अभी का उसको बिल्कुल यहाँ पे लगा के इसके, नहीं बस इतना काफ़ी है। अरे इसको हट जाओ, इसको मैंने वैसे बकेट लगा के रोका नहीं था, ये खुली हुई कैसे घूम रही है? और दूसरी वाली का नहीं, रुक जा, बकेट लगे हुए घूम रही है का? तो अब बकेट लगाने का फ़ायदा क्या हुआ? और दूसरी कहाँ है? अरे हट गेट से एक बार यार, हट जा हट जा हट जा, चल। अब तो रुक गई है बकेट लगा के, पहले बकेट लगे हुए घूम रही थी। मतलब कुछ देर तक ही बकेट लगा के रुक सकते हैं, इनको ही पता है उसके बाद सब्र नहीं है कब तक खड़े रहेंगे ऐसे। बकेट लगाने पे तो इनको लगता होगा कि दूध निकालने के लिए रुकना पड़ेगा, बट अभी इन्हें दिख रहा है कि इतनी देर से कोई दूध नहीं निकाल रहा तो फिर बकेट लगे हुए घूम लेते हैं। फिलहाल कुछ देर तो रुक जाएंगे, इतने मैं जो है उतार दूंगा अपनी सारी cows को, मतलब अपनी सारी गायस को। <laughs> समझ में आया गायस।
ये समझदार है, ये समझदार है, ये सबसे समझदार है। तो यहाँ रुको और सारी गाय ध्यान से सुनो, मतलब सारी गायस को समझना है कि अभी चार गायस और आने वाली हैं, तो इसलिए अभी यहाँ पे रुके रहना है, हिलना नहीं है यहाँ से। मैं अभी फटाफट चार गायस और लेके आता हूँ। तो चार गायस और परचेज करके ले आया हूँ मैं, तो मतलब cows परचेज करके ले आया हूँ मैं। तो गायस, चार गायस और आ गई हैं। तो अभी चार जो अपनी काव है ये वाली, अभी तो ये सारी पहले घूमने लग गई है। इनकी बकेट अगर मुझे हटा के फिर से लगानी पड़ेगी तो ये रुकेंगी कुछ देर के लिए। अरे रुक जा, रुक जा गऊ माता, रुको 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 रुको। अरे इधर से नहीं भाग सकते, दीवार से कहाँ निकलोगे, दीवार से कहाँ निकलोगे। रुको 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 रुको, यहाँ रुको। अभी वैसे बकेट हैं लगाने के लिए ना, जिनको मैं उतारूंगा उनके रोकने के लिए। तो एक हमारी काव का तो हो गया है वेलकम, बची हुई तीन काव को भी वेलकम कर लेते हैं। बकेट कहाँ है, बकेट कहाँ है, लाओ बकेट लगाओ, तभी मैं इनको आराम से उतार सकता हूँ यहाँ से ना। ये लो, तो ये आ गई हमारी सारी cows अंदर। और अब मैं कहता हूँ इनको आज़ाद, ये लो तुम्हारी हटा दी बकेट, और अब तुम आज़ाद हो, जाओ जी लो अपनी ज़िंदगी, जाओ। ये लो, ये लो, जाओ सब जाओ, चलो घूमो अब यहाँ पे आराम से। चलो सबकी बकेट हटा दी। और एक बार खाना देख लूँ मैं घूम, क्योंकि पिछली बार इसी वाले बाँध के अंदर इशू हुआ है दो तीन बार ना, कि जब एनिमल्स मर गए हैं यहाँ पे। तो खाना और पानी तो सही है, साइज़ मैंने छोटा कर दिया इस बाँध का। अब एक बार मैं ग्रीनरी भी देख ही लूँ, कहीं ऐसा ना हो कि ग्रीनरी में जो है खाना ख़त्म हो जाए। हाँ ख़त्म ही होने वाला था, सिर्फ ग्यारह ही, मतलब ग्यारह के जी ही बचा था, तो मैंने फिल कर दिया है। अभी एक बार दूसरे वाले का और देख लूँ, इसका तो बिल्कुल ही खाली है, मतलब, मतलब इसमें इश्यू हो जाता अभी नहीं। अब इसको तो, अब इसको तो पूरा फुल भर दिया है, तो इसमें इश्यू नहीं होगा। और बाकी यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे क्या कर रहे हो, यहाँ पे क्या कर रहे हो, भाग यहाँ से। मैं मारना नहीं चाह रहा, भाग यार, भाग भाग, सीधा गेट के बाहर, सीधा गेट के बाहर, गेट के बाहर, गेट के बाहर। चल अब इधर फिर दोबारा से नहीं आना। और एक ही ग्रीनरी ये वाली भी तो है, घोड़ों वाली, इसको भी चेक कर ही लूँ। वैसे तो घोड़े काफ़ी कम खाना खाते हैं, मेरे को लगता है खा थोड़ा बहुत तो खाते होंगे।
फुल कर दी है मैंने इसलिए। तो अपनी cows को तो मैं यहाँ पे ले आया हूँ, ट्वेंटी cows, तो बीस काउ हो गई हैं। और अब इनका मिल्क निकाल के बीस बीस चीज़ एक टाइम पे प्रोड्यूस होगा। मतलब सुबह मिल्क निकालूंगा बीस चीज़ प्रोड्यूस होंगे, शाम को मिल्क निकालूंगा बीस चीज़ प्रोड्यूस होंगे, तो चालीस चीज़ हो जाएंगे पूरे मिला के एक दिन के अंदर। और बाकी अभी अंदर वाला अपना जो घोड़ों के लिए मैंने रखने के लिए जगह बनाई हुई तो खाली पड़ी हुई है, तो वो अच्छी नहीं लगती। नहीं, एक काम करता हूँ मैं ना, इनको तो छोड़ो, इनको तो रहने दो। यहाँ पे एक घोड़ा आज नया परचेज करता ही हूँ मैं ना, कि अंदर के दो घोड़े लास्ट टाइम मर गए थे, तो अंदर पूरा खाली पड़ा हुआ है, तो अंदर अपने फोर्ट के अंदर कोई भी घोड़ा नहीं है। तो एक मैं घोड़ा बढ़िया सा परचेज कर ही लेता हूँ, मतलब जो अपने बेड में आ जाए। अभी वैसे बैलेंस कितना है? सेवन थाउजेंड डॉलर है, कोई ना कोई तो आ ही जाएगा वैसे बढ़िया वाला घोड़ा। नहीं, अगर नहीं आएगा तो कोई बात नहीं, वैसे कोई अच्छा speed वाला घोड़ा चाहिए मेरे को, जिसकी जिसकी speed काफ़ी ज़्यादा हो।
All right, 185.
नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, स्किप करो। नहीं, मेरे को speed चाहिए सिर्फ।
85, now 90. One at 58 and a quarter.
इसकी speed काफ़ी है।
Quarter, eight and a half, eight, up 32 and a quarter.
नहीं, बट कोई मैक्सिमम पे मिल जाएगा। इसकी हैंडलिंग और हेल्थ बिल्कुल maximum है।
Quarter,
ये मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया।
seventeen dollars, and a quarter, quarter, half, 15, 17, 25,
इसकी, अरे मैं इसकी बिड नहीं लगा सकता यार, मेरा बैलेंस शायद इससे कम है। थोड़ा सा अपने बैलेंस के आउट गया, बट इसकी speed पूरी मैक्सिमम पे थी।
75, 18 dollars, 17, 75, 18, 18, 18 dollar quarter, 18 a quarter, all right, $850, all right, $150, 160, 150,
अपना घोड़ा सेल कर दूं क्या एक? इतने ये निकल जाएगा। रुको फिर कुछ और देखते हैं, कोई और घोड़ा मिल जाएगा सस्ते में। आ, इसकी speed भी हैंडलिंग फुल पे थी, बट इसका भी रेट ज़्यादा है। रुको अपना एक घोड़ा सेल करते हैं, एक घोड़ा सेल करते हैं, एक घोड़ा सेल करते हैं। इतना सस्ता घोड़ा कौन सा है हमारे पास? सिक्स फोर्टी एट वाला। आ, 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 ये वाला सेल कर देते हैं, टू सेवन वन नाइन। नहीं तो नहीं, हाँ एक वाइट दूसरा है अपने पास, इसको सेल कर देते हैं। ठीक है, एक तो सेल हो गया। अब मेरे पास बाई करने के लिए हो जाएंगे।
150, 75, $150 now, up 32 and a quarter, 150, 75 quarter, 150,
अब अब नहीं, हाँ ये आ गया, इसको बिड करते हैं। अरे खरीदने दो भाई सस्ते में यार, क्यों बैलेंस उड़वा रहे हो?
75, 150, 75,
खरीदना मुझे जब भी है ये। अबे मत करो बिड यार। अबे पाँच का माल दस में खरीदवाओगे क्या मेरे से तुम? मत करो बिड। चलो करो, दस हज़ार तो है अपने पास, कोई बात नहीं, खाली हो जाएगा ठीक है, तब भी लेके ही जाऊंगा।
150, 75 quarter, 150, 150,
चलो मिल गया अपने को seven thousand nine hundred eighty three dollar, मतलब आठ हज़ार डॉलर का पड़ा है। बट speed इसकी काफ़ी सही है। अबे ये क्या हो जाता है, अंदर इसकी speed फुल आ रही थी, हैंडलिंग फुल आ रही थी, मैंने इसलिए परचेज़ किया है। और यहाँ मेरे हाथ में ही आते ही इसमें कौन सा डिफेक्ट आ गया कि इसकी speed और हैंडलिंग यहाँ पे सेवेंटी सेवेंटी परसेंट हो गई है। क्या हो गया यहाँ पे आते इसको? गलत है, ये धोखा है, ये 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 धोखा है। मैंने सिर्फ speed के लिए लिया था, मेरे को हंड्रेड परसेंट speed वहाँ पे दिख रही थी, मैंने सिर्फ इसलिए परचेज़ किया था। बट बाहर आते ही speed कम हो गई, तो ये तो काफ़ी ज़्यादा धोखा हुआ है और मेरे फालतू में पैसे भी खर्च हो गए इसके।
चलो अब जैसा भी है, अब तो अपना ही है, परचेस कर लिया है, अब क्या है, अब रखो उसको, कुछ दिन रखते हैं इसको। पर ठीक है, इसकी speed हैंडलिंग काफ़ी घोड़ और घोड़ों से तो अपने अच्छे है ही। तो इसको मैं रखूँगा यहाँ पे, और ये अपना लाइट टावर यहाँ पे बंद पड़ा है, शाम हो गई है। इसको घोड़े को यहाँ पे, और इस बार ना मैं इस घोड़े को यहाँ पे अंदर रखने वाला हूँ। पिछली बार हो सकता है खुले के चक्कर में मर गया हो। यहाँ पे है गेट ना, इसके अंदर करके गेट लगा दूंगा मैं इसको यहाँ पे। यहाँ पे अंदर खाना भी है और पानी भी है। एक मिनट, इसको यहाँ छोड़ता हूँ और ये गेट लगा देता हूँ, तो ये अंदर ही रहेगा, यहीं पे घूम लेगा। और यहीं पे पानी भी और खाना भी है। खाना ये रहा, पानी ये रहा। बाकी इसके लिए मैं लाइट कुछ ऑन कर देता हूँ रात के लिए। वैसे तो एक ही लाइट बनी है यहाँ पे अभी अंदर। और यहाँ से इसको ऊपर वाले को खुला रहने देता हूँ। चलो एक घोड़ा तो अपने यहाँ पे अंदर barn में आ गया इस वाले में। अरे कहाँ गया, वो रहा सामने, उधर खिड़की में देख रहा है वो। और अभी बिल्कुल सनसेट हो रहा है और सामने सनसेट दिख रहा है और काफ़ी बढ़िया लग रहा है सनसेट देखने में। और अभी मैं सोच रहा हूँ कि ना यहाँ पे भी ना एक वो बना दूँ घर, यहाँ पे, यहाँ पे बाहर एक फार्म हाउस बनाया था कि बाहर यहाँ पे काफ़ी खाली खाली लगता, तो दूर तक काफ़ी खाली मैदान ही दिख रहा है और वहाँ पे मैं एक घर बना सकता हूँ फार्म हाउस बड़े वाला ना। और अभी को बताओ कमेंट करके कि मैं वहाँ पे कस्टम फार्म हाउस बनाऊँ सामने उन पेड़ों के पास, या फिर जो प्री बिल्ट वाले इसमें हैं फार्म हाउस उनमें से किसी को बनाऊँ, तो बताना ये, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में वहाँ पे एक फार्म हाउस बनाऊंगा। और बाकी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।